Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 27th of February 2022. तो गाइस आज है तारीख 27 फरवरी 2022 और है संडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। The Hindu कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आप लोगों को डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना बेफिन बे को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर 2001 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी मैंने एक सिंपल सा क्वेश्चन लगा दिया है। ऑलरेडी वीडियो काफ़ी लेट हो चुका है। लेट क्यों हुआ मैं भी आप लोगों को बताता हूँ। तो क्वेश्चन क्या बोलता है, in which one of the following cities is the Lingaraja temple located. जो लिंगराजा टेम्पल है वो आपको कौन से शहर में देखने को मिलेगा? A Bhubaneswar, B Bijapur, C Kolkata या फिर डी श्रवण बेलगोल। तो इसका सही आंसर आप सभी लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी लोगों को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसा मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। इसका जो करेक्ट आंसर मैंने आप लोगों को नीचे प्रोवाइड करवा दिया है, प्लस टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी जाकर इसको चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज इसका आंसर नहीं मिलता है तो कोई परेशान होने की ज़रूरत है नहीं, वीडियो के लास्ट में मैं आप लोगों को इसका करेक्ट आंसर प्रोवाइड करवा दूंगा। तो चलो शुरुआत करते हैं। और पहली चीज़ या फिर पहला क्वेश्चन मैं आप लोगों से यहाँ पर पूछना चाहूँगा, दुनिया भर में क्या चल रहा है? तो आप लोग का जवाब होगा दुनिया भर में एक ही न्यूज़ है जो कि सबसे ज़्यादा चर्चा में है, वो है रशिया यूक्रेन का डिस्प्यूट। बिल्कुल ऐसा ही है, आज का Newspaper भी यहाँ पर इसी आर्टिकल से पूरी तरह से भरा हुआ है। और आज के Newspaper में मतलब एक अच्छी बात है कि हमारे लिए ज़्यादा आर्टिकल्स हैं नहीं, तो ज़्यादा लंबा आज का Newspaper खींचेगा नहीं, आप लोग भी देखते रहोगे। इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स बहुत कम हैं, एक आधी आपको देखने को मिलेंगे, अदरवाइज़ बहुत सारे न्यूज़ हैं जो कि रशिया यूक्रेन के डिस्प्यूट को लेकर है। और वीडियो आज काफ़ी लेट भी हो चुका है, इनफैक्ट मैंने बोला था 11 बजे तक वीडियो आएगा, बट अभी जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं 9:30 हो चुके हैं। तो हुआ क्या, एक टेक्निकल इशू हो चुका था मॉर्निंग में, ये जो डिस्प्ले है ओपन ही नहीं हो पा रही थी, मतलब डिस्प्ले बहुत ज़्यादा हिल रही थी। आपको पता होगा एक बार और ये इशू हुआ था, तो आज भी इशू हो गया, बहुत ज़्यादा हिल रही थी। जैसे मैंने यहाँ पर इसकी ब्राइटनेस को इंक्रीज़ किया वैसी सॉल्यूशन आ गया।
मतलब ऐसी जो डिस्प्ले वो रुक गई, मतलब कि इतनी देर से मैं दिमाग मार रहा था कि कुछ हो जाए कुछ हो जाए, ऐसा कुछ हुआ नहीं। और अचानक से जैसे <laughs> मैंने इसका ब्राइटनेस थोड़ा सा ज़्यादा किया तो डिस्प्ले इसकी रुक गई है बिल्कुल। तो एक सोल्यूशन तो निकल गया, बट यहाँ पर क्या है कि ये सुबह मॉर्निंग में मिल जाता तो हम लोग मॉर्निंग में वीडियो डाल देते। चलो कोई बात नहीं, फिलहाल अभी यहाँ पर एक अच्छी बात यह भी है कि अपने पास जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है वो बहुत ज़्यादा कम है, आप लोग देखते रहना साथ ही साथ। जो पहला आर्टिकल है वो आपको ये देखने को मिलेगा। अब देखो हो क्या रहा है, रशिया यूक्रेन के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है और आपको ये भी पता है कि यूक्रेन के अंदर बहुत सारे इंडियन स्टूडेंट्स हैं जो कि जाकर वहाँ पर मेडिकल की पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है, और कर रहे थे। अब जब मेडिकल की पढ़ाई कर रहे थे वो लोग तो वहाँ पर डिस्प्यूट हुआ, तो इसकी वजह से जो ये वॉर हुई है, रशिया का इन्वेजन देखने को मिला है, इसकी वजह से जो बहुत सारे इंडियन स्टूडेंट्स हैं उनको वहाँ से इवैक्यूएट किया जा रहा है, वहाँ से वापस से लाया जा रहा है भारत के अंदर, क्योंकि ऑलरेडी सिचुएशन ख़राब है, क्योंकि यूक्रेन के खुद के जो लोग हैं वो भी यहाँ पर हट रहे हैं। आपको पता होगा जो यूक्रेन के आसपास के बॉर्डर्स हैं, जैसे पोलैंड हो गया, हंगरी हो गया, इन कंट्रीज़ के अंदर शिफ्ट हो रहे हैं, ठीक है, ताकि जो सिचुएशन सुधर जाए फिर उसके बाद ये वापस अपने कंट्री के अंदर आ पाएँ। तो अभी यहाँ पर वो तो न्यूज़ है ही, साथ ही साथ एक न्यूज़ क्या है, एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो कि आपने आज का थंबनेल देखा होगा। हुआ क्या, इस रशिया के इन्वेजन को रोकने के लिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर एक वोटिंग होती है, ठीक है, रशिया के अगेंस्ट में वोटिंग होती है और जो यूएस है, यूएस भारत के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर डालता है कि भाई यहाँ पर क्या करना है, रशिया के अगेंस्ट में वोटिंग करना है, रशिया को क्रिटिसाइज़ करना है, ठीक है, रशिया की आलोचना करनी है और इसको यहाँ पर इसके अगेंस्ट में वोट करना है। तो भारत के ऊपर काफ़ी प्रेशर था। अब यूएनएससी के अंदर कल वोटिंग तो होती है, यूएनएससी है क्या, पहले मैं आपको बेसिक बता देता हूँ। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल एक बॉडी आपको देखने को मिलेगी जहाँ पर टोटल पंद्रह कंट्रीज़ जो हैं इसके मेंबर हैं। इसमें से पाँच तो परमानेंट मेंबर्स हैं, उनके पास वीटो पावर है, आपको पता है। उसके बाद दस नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं, दस नॉन परमानेंट मेंबर में आज के टाइम पर भारत भी है। अब कोई डिसीजन लेना है तो फिर यहाँ पर इन पंद्रह मेंबर्स की वोटिंग होती है। तो अभी यहाँ पर रशिया के अगेंस्ट में वोटिंग करवा रहे थे कि रशिया अपने इस इन्वेजन को रोक दे, क्योंकि अभी वोटिंग ये पास हो जाती, सारे कंट्रीज़ वोट कर देते रशिया के अगेंस्ट में, तो इससे क्या होता, रशिया के ऊपर कहीं ना कहीं प्रेशर पड़ता, रशिया को कहीं ना कहीं यहाँ पर ढील देनी पड़ती। तो ये देखने को मिला। बट हुआ क्या, वोटिंग जैसे ही हुई और अमेरिका सोच के बैठा था, जो बाइडन सोच के बैठे थे कि हाँ भाई जो इंडिया है वो भी अब रशिया के अगेंस्ट में वोटिंग करेगा। बट क्या हुआ, इंडिया ने एब्सटेन कर दिया ऐसे, इंडिया ने रशिया के अगेंस्ट में वोट नहीं किया। तो मतलब क्या किया, इंडिया ने एब्सटेन किया। एब्सटेन मतलब ना हाँ में ही किया ना ना में ही किया, ठीक है, यहाँ पर न्यूट्रल रहा भारत, ठीक है। तो ये आप लोग देख पाओगे, ये यहाँ पर इंफॉर्मेशन निकल कर आई है। तो अब सिर्फ इंडिया ही नहीं था जिसने एब्सटेन किया है वोट को, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया पाँच परमानेंट मेंबर्स हैं और दस नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं। दस नॉन परमानेंट में इंडिया तो है ही, इंडिया के साथ साथ दूसरी कंट्री यहाँ पर यूएई भी आती है। तो भारत और यूएई दोनों ने यहाँ पर एब्सटेन किया है, दोनों ने यहाँ पर ना हाँ में वोट दिया ना ना में वोट दिया। और जो चाइना है, चाइना एक परमानेंट कंट्री है, आपको पता होगा, मतलब परमानेंट नेशन के अंदर आता है। तो जो चाइना है, चाइना ने भी यहाँ पर इन दोनों कंट्रीज़ को ही ज्वाइन किया है, चाइना ने भी एब्सटेन किया है। तो टोटल तीन कंट्रीज़ हैं जिन्होंने एब्सटेन किया इस वोट से, वो है भारत, चाइना और यूएई। ये आप लोगों को ध्यान देना है। क्लियर हुआ? बाकी कंट्रीज़ ने यहाँ पर वोटिंग अगेंस्ट में दी है रशिया के, बट ये रेजोल्यूशन पास नहीं हो पाया। इसके पीछे का मेन कारण, मेन कारण ये है कि पांच जो परमानेंट मेंबर्स हैं, जिसमें यूएस है, यूके है, और उसके बाद यहाँ पर आपको फ्रांस देखने को मिलेगा, उसके बाद यहाँ पर आपको चाइना देखने को मिलेगा, उसके बाद यहाँ पर आपको रशिया देखने को मिलेगा। तो ये पांच मेंबर्स हैं जिसमें से रशिया खुद एक परमानेंट मेंबर है यूएनएससी का, और इन पांचों मेंबर्स के पास एक बहुत बड़ी पावर है जिसको बोलते हैं वीटो पावर। वीटो पावर इतनी ज़्यादा ताकतवर है कि मान लो यहाँ पर पंद्रह नेशंस हैं, ये पंद्रह टोटल अगर किसी चीज़ को लेकर वोट करते हैं और इनमें से ये जो पांच जो नॉन जो पांच परमानेंट मेंबर हैं, ये अगर इनमें से एक भी कंट्री वीटो पावर इस्तेमाल कर ले और कह दे कि हम इसको आगे अप्रूव नहीं कर रहे हैं, तो वो मुद्दा वहीं पर ख़त्म हो जाएगा। तो वीटो पावर इतनी ज़्यादा यहाँ पर आपको पावरफुल देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर रशिया ने वीटो पावर का इस्तेमाल किया है और रशिया ने वीटो किया और एग्जैक्टली यहाँ पर जो रिजोल्यूशन था वो यहाँ पर अलग हो गया। बस अब यहाँ पर टोटल पंद्रह में से ग्यारह यूएनएससी के मेंबर सपोर्ट कर रहे थे, बट रशिया ने इसको वीटो कर दिया और इसमें को यहाँ पर रोक दिया गया। और आपको ध्यान देना है, रशिया जो आपकी महीने की, मतलब जो फरवरी का मंथ चल रहा है, इस फरवरी मंथ का जो आप कह सकते हो लीडरशिप है वो रशिया ही संभाल रहा है इसके अंदर, ठीक है। तो रशिया के हाथ में यहाँ पर आपकी लीडरशिप देखने को मिल जाएगी। क्लियर हुआ? तो ये इन्फॉर्मेशन आई है, I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आ चुका है कि एग्जैक्टली क्या सिनेरियो निकल रहा है, प्लस इंडिया ने क्या एब्सटेन कर दिया है। इसके पीछे कई सारे कारण हैं कि इंडिया ने एब्सटेन किया, आपको इस न्यूज़पेपर आर्टिकल के अंदर नहीं देखने को मिलेंगे, बट बहुत सारे कारण देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि अगर हम लोग इतिहास के हिसाब से देखें तो यूक्रेन का सपोर्ट हमारे लिए इतना नहीं आया है जितना रशिया का सपोर्ट आया है। आपको याद होगा 1971 की बांग्लादेश की वाली वॉर, ठीक है, जहाँ पर बांग्लादेश एक आज़ाद कंट्री बन चुका था, ठीक है। मतलब कि इधर पहले आपको पता होगा 1971 से पहले ये जो पाकिस्तान है ये ईस्टर्न पाकिस्तान हुआ करता था, और जो आज के टाइम पर बांग्लादेश है वो यहाँ पर सॉरी ये वाला वेस्टर्न पाकिस्तान हुआ करता था, जो बांग्लादेश है वो ईस्टर्न पाकिस्तान हुआ करता था। जब 1971 की वॉर हुई, भारत ने भी यहाँ पर सपोर्ट किया, और जो ये बांग्लादेश था, जो आज के टाइम पर बांग्लादेश है वो पहले ईस्टर्न पाकिस्तान हुआ करता था, इसको बाद में बांग्लादेश बनाया गया। तो बेसिकली यहाँ पर जब इंडिया ने सपोर्ट किया तो इंडिया के अगेंस्ट में भी यहाँ पर क्या हुआ था, यूएनएससी के अंदर वोटिंग चल रही थी। इंडिया को ये काम रोकना चाहिए, इंडिया को यहाँ पर जितने भी सोल्जर्स फैला दिए इंडिया ने, इनको वापस लेना चाहिए। तो इंडिया के अगेंस्ट में यूएनएससी के अंदर वोटिंग चल रही थी, तब की टाइम की बात है। उस समय यूएसएसआर हुआ करता था, ठीक है, सोवियत यूनियन, तो उन्होंने भी यहाँ पर सपोर्ट किया इंडिया को और वो वीटो कर दिया था। तो आप कह सकते हो तब पहले रशिया के थ्रू सपोर्ट किया गया था। तो ऐसे बहुत सारे रीजंस हैं, ऐसे और भी बहुत सारे आपको ऐतिहासिक ऐसी चीज़ें देखने को मिलेंगी जहाँ पर रशिया का काफ़ी सपोर्ट आया बट यूक्रेन का इतना सपोर्ट नहीं आया है। तो मे बी यहाँ पर ये हो सकता है जो कि इंडिया यहाँ पर न्यूट्रल रहा, ठीक है। I hope आप लोगों को यहाँ पर काफ़ी अच्छे से इस आर्टिकल के बारे में क्लैरिटी मिल गई है।
बट एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, ये पिक्चर आप लोग देख पा रहे होंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट पिक्चर है। मतलब पिक्चर इंपॉर्टेंट नहीं है, इसके नीचे का जो ये सेंटेंस लिखा हुआ है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हुआ क्या है, यूक्रेन से जो इंडियन नेशनल्स है उनको India में वापस लेकर आया जा रहा है। जो फर्स्ट फ्लाइट है जिसमें 219 जो इंडियंस हैं ये यूक्रेन से आ चुके हैं, मुंबई में लैंड कर चुके हैं सैटरडे में, कल के दिन, ठीक है। अब हुआ क्या है, जब भी हम लोग इस प्रकार का काम करते हैं, आपको पता होगा जब भी हम लोग भारतीय लोग जो भी फंस जाते हैं, जैसे अभी कोविड के नाइन्टीन के टाइम पर बहुत सारे लोग जो है यहाँ पर अलग अलग कंट्रीज़ में फंस गए थे, लॉकडाउन लग चुका था पूरे दुनिया भर में, तो उसके बाद भी हम लोगों ने ऐसे ऑपरेशंस चालू किए और बहुत सारे लोगों को लेकर आए। तो ऐसा जब भी होता है तो हम एक ऑपरेशन चलाते हैं। और अब की बार जब India सॉरी यूक्रेन से हम लोग इंडियन स्टूडेंट्स को लेकर आ रहे हैं, इंडियन नेशनल्स को लेकर आ रहे हैं, और उस ऑपरेशन को नाम दिया गया है ऑपरेशन गंगा, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है ऑपरेशन गंगा किस चीज़ से रिलेटेड है, ये आपसे बन सकता है क्वेश्चन इस चीज़ को लेकर। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। आगे आपको एक छोटा सा आर्टिकल ये देखने को मिलेगा, यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर का एक स्टेटमेंट है। अब प्राइम मिनिस्टर एक वेबिनार ले रहे होते हैं और उस वेबिनार को एड्रेस करते करते बोलते हैं कि आज के टाइम पर अगर हम लोग देखें हमारे कंट्री के अंदर जो मेडिकल एजुकेशन है वो बहुत ज़्यादा वीकर है, बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। अब मेडिकल एजुकेशन कमज़ोर है, इसी की वजह से क्या होता है, जो इंडियन नेशनल्स हैं, भारत के बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, वो बाहर जाते हैं पढ़ाई करने के लिए मेडिकल की। जैसे एग्जाम्पल ले सकते हो आप, यूक्रेन के अंदर भी काफ़ी सारे लोग हैं, है ना, पढ़ाई करने गए हैं मेडिकल की। तो ये सिनेरियो देखने को मिलता है, क्यों? क्योंकि India का खुद का मेडिकल एजुकेशन सेक्टर बहुत कमज़ोर देखने को मिलेगा। तो प्राइम मिनिस्टर हमारे बोलते ये हैं कि देखो इसके ऊपर काम करना पड़ेगा, अदरवाइज़ हमें नुकसान भी बहुत हो रहा है। क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या है, जब यहाँ से भारत का कोई लोग जा रहा है, कोई भी लोग यहाँ पे बाहर जाके पढ़ाई कर रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ पर फ़ी पे करना पड़ेगा, काफ़ी सारा पैसा देना पड़ेगा, अपनी कंट्री से ले जाकर पैसा हम लोग दूसरे कंट्रीज़ के अंदर दे रहे हैं। तो बताया गया बिलियंस ऑफ रुपीज़ जो है हमारे कंट्री का वो जा रहा है दूसरे कंट्री के अंदर। तो अभी क्या है, इस चीज़ को हम लोग रोक सकते हैं। कैसे? तो हम लोग प्राइवेट सेक्टर को थोड़ा सा और ऊपर लेकर आ सकते हैं। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने सैटरडे में इस वेबिनार को एड्रेस करते हुए बोला प्राइवेट सेक्टर को और मजबूत किया जाए, प्राइवेट सेक्टर को इस फील्ड के अंदर लेकर आया जाए। इसमें स्टेट गवर्नमेंट भी अपना साथ दे सकती है। स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पर क्या कर सकती है, नई नई पॉलिसीज़ बना सकती है, उन प्राइवेट सेक्टर को ज़मीन दे सकती है ताकि वो यहाँ पर उस पर अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप कर सकें, ठीक है। और फिर उससे क्या होगा, जो ये बच्चे हैं जो आज के टाइम पर बाहर जा रहे हैं मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए, वो India में कर पाएंगे और इससे यहाँ पर और हम लोग चीज़ों को और ज़्यादा अचीव कर पाएंगे। इनफैक्ट बाहर के बच्चों को बुला पाएंगे India के अंदर मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए। तो ये यहाँ पर स्टेटमेंट निकल कर आया हमारे प्राइम मिनिस्टर के थ्रू। आई होप आपको ये आर्टिकल भी काफ़ी अच्छी तरीके से क्लियर हो चुका है। आगे चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। देखो अगर हम लोग बात करें तो आज के Newspaper में एक लौती न्यूज़ है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वाली बात की गई है चीता को लेकर। अब क्या है ना, आपको पता होगा India के अंदर चीता ऑलरेडी एक्सटिंक्ट हो चुका है। एक्सटिंक्ट मतलब ख़त्म हो चुके हैं। अब हम लोग क्या कर रहे हैं, इन चीता को वापस से रिटर्न कर रहे हैं, मतलब वापस से री इंट्रोड्यूस कर रहे हैं भारत के अंदर कि हम लोग वापस से चीता को लेकर आएँ। तो उसके ऊपर काम चल रहा है। अब कैसे आएगा, हम लोग अफ्रीका से मंगा रहे हैं। अफ्रीका की दो कंट्रीज़ हैं, नामीबिया, बोत्सवाना। वहाँ से हम लोग कोशिश कर रहे हैं जो चीता है उनको लेकर आएँ भारत के अंदर और वापस से यहाँ पर चीता का री इंट्रोड्यूस किया जाए India में।
और इसी के लिए जो एक्सपर्ट टीम है वो नामीबिया लास्ट वीक गई है, मतलब पिछले सप्ताह ही लास्ट वीक जो है विजिट करी नामीबिया के अंदर। एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन होता होना था, बट अभी वो साइन हुआ नहीं है, ठीक है, अभी उसका साइन होना बाकी है, उसके बाद चीज़ें आगे इंप्लीमेंट की जाएंगी, ठीक है। ये डिसीजन बहुत फ्रूटफुल है। यहाँ बताया गया है, जो विजिट है इसमें बताया गया कि हम लोग बहुत कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा चीता को हम लोग अफ्रीका से लेकर आएँ India के अंदर और India के अंदर वापस से रीइंट्रोड्यूस करें, क्योंकि India के अंदर चीता विलुप्त हो चुका है, ख़त्म हो चुका है, ठीक है। मैं भी आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन थोड़ा अच्छे से प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। अगर हम लोग बात करें हुआ क्या क्या है, तो यहाँ पर आप इन्फॉर्मेशन देख पाओगे और यहाँ से आप लोग मैच कर पाओगे। Union minister for environment forest and climate change ने एक एक्शन प्लान लॉन्च किया है। वो क्या है? Action plan for introduction of cheetah. Bharat के अंदर इन चीता को वापस से इंट्रोड्यूस करेंगे, जिसमें हमने फोकस किया है कि लगभग 50 जो चीता हैं उनको हम लोग आने वाले 5 सालों के अंदर री इंट्रोड्यूस करने वाले हैं, ठीक है। 50 चीता को हम लोग भारत के अंदर लेकर आने वाले हैं आने वाले 5 सालों के अंदर। ये जो एक्शन प्लान है पूरा का पूरा, इसको लॉन्च किया गया था जो अभी 19वीं मीटिंग हुई है एनटीसीए की, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी की। एनटीसीए एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है, जो कि ministry of environment forest and climate change के अंडर में आता है। तो क्वेश्चन बन जाता है कि ये बॉडी कौन से मिनिस्ट्री के अंडर में आती है, तो ध्यान रखना क्योंकि आपने पहले भी क्वेश्चन, मैंने आपके साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस कर रखे हैं, ये बॉडी कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में आती है। उसके बाद हम लोग बात करें ये जो एनिमल्स का रिटर्न है ये क्यों ज़रूरी है। हम लोग बात करें तो रिटर्न्स का जो एनिमल का रिटर्न है ये हम लोग इसलिए कर रहे हैं ताकि एनिमल्स को हम लोग लाकर फिर उनके प्रोडक्शन के ऊपर ध्यान दें और उनको बचाने के ऊपर ध्यान दें। उनको एक ऐसा इकोसिस्टम मिलना चाहिए जिस एरिया में हम लोग लेकर आ रहे हैं जहाँ पर वो सर्वाइव कर पाएँ, और जिससे कि हम लोगों के कंट्री के अंदर हम बात ये हो जाएगी कि हमारे पास चीता अब है। एक टाइम पर एक्सटिंक्ट हो चुका है, अभी विलुप्त है, लेकिन अब जब चीता आ जाएगा तो बात की जाएगी कि India के अंदर भी आपको चीता देखने को मिलेगा। दूसरा क्वेश्चन दिमाग में क्या आता है, ये जो चीता है ये ऐसा कार्निवोर एनिमल है जो कि एलिमिनेट हो चुका है पूरी तरह से, और ये एलिमिनेट होने के पीछे का रीज़न है हंटिंग। हंटिंग भी नहीं कह सकते, ओवर हंटिंग। कुछ अति मात्रा में यहाँ पर शिकार किया गया इस चीता का, जिसकी वजह से हिस्टोरिकल टाइम्स में ये सारी काम हुआ है, जिसकी वजह से यहाँ पर ही चीता की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा डाउन हुई, इनफैक्ट ये खत्म हो गए। क्लियर हुआ। अब यहाँ पर एक्सटेंट के पीछे का रीज़न मैंने आपको बताया, हंटिंग बहुत ज़्यादा हुई है। और एग्जैक्टली अगर हम लोग बात करें, चीता भारत के अंदर अभी एक्सटेंट नहीं हुआ है, अभी खत्म नहीं हुआ है। 1952 के अंदर ही वो एक्सटिंक्ट हो चुका था, 1952 में ही विलुप्त हो चुका था। और दूसरा रीज़न क्लाइमेट चेंज का भी है, और लगभग जो ह्यूमन पॉपुलेशन वो भी काफ़ी तेज़ी से ग्रो हो रही है, उसको हम लोग देखें तो ह्यूमन पॉपुलेशन ग्रो हो रही है, वो भी कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन चुकी है इन एनिमल्स के लिए। क्लियर हुआ। अगर हम लोग बात करें अब एक्शन प्लान को हम लोग किस तरीके से यूज़ करेंगे, तो इसमें बोला गया जो हमारी मिनिस्ट्री है वो लगभग ट्रांसलोकेट करने वाली है 8 से 12 चीता को। हम लोग साउथ अफ्रीका से लेकर आएंगे, नामीबिया से लेकर आएंगे, बोत्सवाना से लेकर आएंगे, ठीक है। मैं आप लोगों को मैप दिखाता हूँ।
या आप लोग मैप देखोगे पूरा अफ्रीका कॉन्टिनेंट है। अब अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में जो आप नीचे की साइड देखोगे तो इधर जो ये ग्रीन कलर का एरिया दिख रहा है ये नामीबिया है, इधर बोत्सवाना है और इसी के नीचे येलो कलर का पोर्शन जो है साउथ अफ्रीका है। तो बिल्कुल नीचे से हम लोग यहाँ पर इन चीता को लेकर आने वाले हैं, ठीक है, ध्यान में रखना इसको। और हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा चीता को इंट्रोड्यूस करेंगे। देखो अभी नंबरिंग जो है वो ऊपर नीचे हो रही है, वो अभी फिक्स हो जाएगी, बट कहाँ कहाँ से लेकर आ रहे हैं ये ध्यान रखना। साथ ही साथ क्या बोला गया, इन कंट्रीज़ के अंदर जिनका मैंने अभी नाम लिया है, इनके अंदर जो एनिमल हैं इनकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और साथ साथ बताया गया जो ये चीता लाए जाएंगे, अब भारत के अंदर लाने के बाद इसको हम कहाँ पे रखेंगे, मध्य प्रदेश के अंदर जो कूनो पालपुर नेशनल पार्क है वहाँ पर हम लोग इन चीता को रखने वाले हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। दूसरा क्वेश्चन दिमाग में आता है, हम लोग इनको री इंट्रोड्यूस क्यों कर रहे हैं? री इंट्रोड्यूस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ये एनवायरनमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट कैसे है? क्योंकि आप लोगों ने डेफिनेटली अपने एनवायरनमेंट बुक के अंदर, एनवायरनमेंट बुक कोई सी भी उठा लो, वहाँ पर आप लोगों ने एनिमल के फूड चेन के बारे में पढ़ा होगा। देखो ये प्रकृति की देन है, एक नेचुरली हमारे पास चीज़ है, वो क्या है, अगर हम लोग बात करें तो आपको नीचे जैसे फॉरेस्ट है, बहुत सारे प्लांट्स देखने को मिलेंगे, बहुत सारे प्लांट्स, पेड़ पौधे खूब सारे देखने को मिलेंगे। अब उन प्लांट्स, पेड़ पौधों को खाने के लिए हमारे पास प्राइमरी कंज्यूमर है। प्राइमरी कंज्यूमर जैसे कि यहाँ पे आप कह सकते हो हर्बीवोर्स हैं, जो कि इन प्लांट्स को, इन पेड़ पत्थों को खा रहे हैं, ठीक है। अब क्या है, इनके ऊपर हम लोग को सेकेंडरी कंज्यूमर्स की ज़रूरत होती है, ठीक है। सेकेंडरी कंज्यूमर जैसे कि चीता हो गया या लेपर्ड हो गया, चीता लेपर्ड अलग अलग है, बिल्कुल अलग अलग है, ठीक है। फिर उसके बाद एक आता है कंज्यूमर लायन, टर्शरी कंज्यूमर। मैं आपको समझाता हूँ ये वर्क कैसे करता है। देखो हमारे जो प्लांट्स हैं, बहुत सारे पेड़ पौधे हैं। अब पेड़ पौधे खाने के लिए ये जानवर बने हुए हैं, जेब्रा है, एंटीलोप है और भी बहुत सारे हर्बीवोर जानवर देखने को मिलेंगे। लेकिन अगर मान लो ये चीता ख़त्म हो जाए, जो कि चीता ख़त्म हो चुका है, मान लो लेपर्ड भी ख़त्म हो जाए, तो प्रॉब्लम कितनी क्रिएट हो जाएगी? बहुत क्रिएट हो जाएगी। कैसे क्रिएट होगी? क्योंकि ये जो पेड़ पौधे हैं, ये सारे पेड़ पौधे ये वाले जानवर खा जाएंगे, ठीक है। सारे जो पेड़ पौधे हैं ये वाले प्राइमरी कंज्यूमर जैसे जेब्रा वगैरह ये सब खा जाएंगे, तो क्या होगा, सारा हमारा इकोसिस्टम डैमेज होगा। क्लियर हुआ? तो इसी की वजह से ये नेचुरली हमारी प्रकृति की देन है, वो क्या है, जो चीता है वो क्या करेगा, वो इन वाली पॉपुलेशन को खाएगा, लेपर्ड वो क्या करेगा, इन वाली पॉपुलेशन को खाएगा, और जो लायन है, लायन क्या करेगा, वो भी यहाँ पर इन सभी पॉपुलेशन को यहाँ पर खाएगा। इससे क्या होता है, जो पॉपुलेशन है वो एक मेंटेन रहती है, एक स्टेबल कंडीशन में चलती है, जिससे हमारे एनवायरनमेंट को कोई लॉस नहीं होगा, ठीक है, ये हमारा एनवायरनमेंट बचा रहेगा। तो अगर मान लो यहाँ पर ये ना हो तो इनकी जनसंख्या जो है, ज़ेबरा की जनसंख्या लगातार बढ़ती रहेगी, बढ़ती रहेगी, एंटीलोप की जनसंख्या लगातार बढ़ती रहेगी, बढ़ती रहेगी, और ये लोग यहाँ पर ये सारे पेड़ पौधे खा जाएंगे। तो अब क्या है, पॉपुलेशन बढ़ रही है और इसको कंट्रोल कौन कर रहा है, चीता कंट्रोल कर रहा है, लेपर्ड कंट्रोल कर रहा है, ठीक है, और इन ओवरऑल सबकी पॉपुलेशन को कंट्रोल कर रहा है लायन, ठीक है, ये आप लोग देख पाओगे। तो इनको एनिमल्स को हम लोग प्रीडेटर भी बोलते हैं, जो कि यहाँ पर इन पॉपुलेशन को कंट्रोल कर रहे हैं, जिससे हमारा एनवायरनमेंट यहाँ पर कंट्रोल होता है, ठीक है। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे ये फूड चेन कैसे वर्क करता है, खासकर इन एनिमल्स के सेक्टर के अंदर। क्लियर हुआ? आगे चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ।
नेक्स्ट यहाँ पर आपको दो छोटे छोटे आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे। ये तो मैंने अभी आपके साथ थोड़ी देर पहले डिस्कस किया है कि यूक्रेन के से हम लोगों ने फ़्लाइट्स जारी करी हैं। India और यूक्रेन से काफ़ी सारी फ़्लाइट्स आ रही हैं लोगों को लेकर। अभी 219 इंडियन को लेकर आई है वो फ़्लाइट यूक्रेन से, और जब ये लोग आए India के अंदर तो हमारे जो पीयूष गोयल साहब हैं इन्होंने यहाँ पर इनका welcome किया है। अभी क्या है कि एक फ़्लाइट कल आ गई, अब एक फ़्लाइट आ जानी है। अभी यहाँ पर इनफैक्ट ये बताया गया कि इन, आप देख पाओगे बहुत सारी फ़्लाइट्स आज भी आनी बाकी हैं। प्लस हम लोग सभी लोगों को अभी इवैक्यूएट करने की पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं। तो संडे यानी आज संडे है, आज भी अभी थोड़ी देर में एक फ़्लाइट और आएगी हंगरी से, जहाँ से हम लोग लोगों को लेकर आ रहे हैं। अब मतलब क्या है इसका मैं आपको दिखाता हूँ, एक मैप आपको देखना होगा। ये मैंने कल लाइव सेशन लिया था, I hope आप लोगों को आ, मतलब बहुत सारे लोगों को पता होगा, बहुत सारे लोगों को मैंने इन्फॉर्म कर दिया था, लेकिन यह मैं थोड़ा लेट इन्फॉर्म कर पाया था क्योंकि लाइव सेशन लेने में <laughs> मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम ये हुई कि मैं इसको लाइव लगा नहीं पा रहा था, लाइव आ नहीं पा रहा था, तो काफ़ी टेक्निकल इशू रहे थे। तो उसके बाद यहाँ पर उसको सॉल्व करके मैं लाइव सेशन पर आया था और फिर से हम लोग आएंगे नेक्स्ट वीक। मैं कोशिश करूँगा एक और लाइव सेशन लूँ और आप लोगों के साथ कनेक्ट हूँ, आपके और भी क्वेरीज़ को लूँ। बहुत सारी क्वेरीज़ मेरे पास आई थी जिन क्वेरीज़ का मैंने सोल्यूशन आप लोगों को दिया है। और उसके बाद एक और क्वेश्चन आप लोगों से मैंने पूछा था कि आप ये बताओ कि जैसे कि हम लोगों के नोट्स होते हैं, मैं आप लोगों सारे जो नोट्स है वो टेलीग्राम पर शेयर करता था, जो Deepak Yadav Education नोट्स वाला चैनल है उसके ऊपर, लेकिन कुछ कॉपीराइट इश्यूज़ की वजह से मैं वो जो भी नोट्स हैं उनको शेयर नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है, जो कि एक ऑब्वियस सी बात है और नहीं मतलब शेयर करना भी नहीं चाहिए, जब वहाँ से मना हो चुका है तो नहीं करना चाहिए, ठीक है। अब यह है कि आप लोगों को पता है कि वो कितने इंपॉर्टेंट थे और मुझे ही पता वो बहुत इंपॉर्टेंट थे, ठीक है, उन सबको मुझे हटाना पड़ा उस कॉन्टेंट को। और आप लोगों की डिमांड है कि मतलब जो नोट्स है उसको वापस से देना चालू करो, बहुत इंपॉर्टेंट। देखो मैं आपको नोट्स दे रहा हूँ, आपको जो ये पीडीएफ मिला है इसमें मैंने आप लोगों को सारी चीज़ें बताई कि कैसे चीता को रीइंट्रोड्यूस कर रहे हैं, उसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन लिखित में दी है। ऐसे ही मैं एडिटोरियल्स के इन्फॉर्मेशन लेकर आता रहता हूँ, ऐसे छोटे छोटे आर्टिकल्स के लिए इन्फॉर्मेशन लेकर आता रहता हूँ। अब ये सारी चीज़ें मैंने ऑब्वियसली इसके अंदर जो पीडीएफ है इसके अंदर मैंने डाल दी है, पीडीएफ के अंदर पिन कर दिया है। पीडीएफ में थोड़ी देर के लिए अवेलेबल करवाता हूँ क्योंकि आपको पता है अगेन newspaper The Hindu publication का यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, तो मैं उसको शेयर नहीं कर सकता, इसी वजह से मैंने उसके अंदर सारे जो भी नोट्स हैं मैंने पिन कर दिया है। तो उस नोट्स को पिन किया हुआ है तो वहाँ से आप लोग ओपन कर सकते हो, उस पीडीएफ को डाउनलोड करना और उसमें से नोट्स को ओपन कर लेना। बट अभी टॉपिक पर आते हैं, हाँ ओपन कर लेना, लेकिन उससे पहले एक और चीज़ मैं कह रहा था, यह है मैं क्या कर सकता हूँ कि अभी क्या है ना, बहुत से लोग पीडीएफ डाउनलोड कर पाते हैं, नहीं कर पाते हैं, तो उनके लिए मैं एक परमानेंट सोल्यूशन लेकर आ सकता हूँ, क्योंकि देखो अब चैनल इतना बड़ा हो चुका है तो हमें इसको स्टेबल करना होगा। स्टेबल कैसे करना होगा, मैं आप लोगों से वो पूछ रहा हूँ, आपकी आपकी राय क्या है इस चीज़ में। मैं आपको एक पीडीएफ क्रिएट करके दे दूँगा। पीडीएफ ओवरऑल क्या है, पूरे Newspaper का पीडीएफ। जैसे कि हमने क्या किया, मैं आपको पहले जो डिस्कशन करूँगा उसमें सारे Newspaper के आर्टिकल दिखा दूंगा, हम लोग क्या क्या डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि मैंने अभी ये वाला आर्टिकल डिस्कस करना है आपके साथ, ठीक है। जैसे कि मान लो कोई सा भी ये वाला आर्टिकल मैंने आपके साथ डिस्कस करना है आज, जिस किस चीज़ को लेकर है, ये हमारा एक कोबरा एक्सरसाइज को लेकर है, ठीक है, वो जो एक्सरसाइज है उसको कैंसिल कर दिया गया है, ठीक है। अब क्या है यहाँ पर मैंने आपको क्या करना है, ये पीडीएफ के अंदर ये पिक्चर लगा कर देना है और पिक्चर के साथ साथ मैं आपको बराबर में जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन होती है, जैसे मैंने आपको यहाँ पर ये दिया हुआ है, उसके पिक्चर के बराबर में आपको वो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे दूंगा। कोबरा एक्सरसाइज क्या होती है क्या नहीं होती है, जो भी नोट्स हैं वो आपके बराबर मिल जाएंगे आर्टिकल के साथ ही, वो आपके लिए थोड़ा सा और ज़्यादा ईजी हो जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि आप Newspaper में एक बार देखो फिर उसके बाद दूसरे चैनल पर जाओ वहाँ से देखो, तो ये मैं कर सकता हूँ। तो आप लोग बताओ क्या ऐसे करना चाहिए, ये जो पीडीएफ है इसको इस, इस हिसाब से मैं क्रिएट करूँ, पीडीएफ क्रिएट करके मैं उसी से वीडियो भी रिकॉर्ड कर दिया करूँगा, ठीक है। अब जैसे कि मैं सोच रहा हूँ कि मॉर्निंग में हम लोग थोड़ा साढ़े छः बजे से Newspaper का डिस्कशन रखें। साढ़े छः बजे अब क्या होगा कि मैं एक लाइव सेशन लिया ले, ले लिया करूँगा, मतलब लाइव डिस्कशन करा करूँगा, तो Newspaper का डिस्कशन हो जाएगा प्रॉपरली। तो क्या होगा वो मतलब सेव रहेगा वीडियो, वीडियो आपके पास हमेशा सेव रहेगा, चैनल पर हमेशा सेव रहेगा, उसको आप लोग कभी भी देख सकते हो, क्योंकि बहुत से लोगों की क्वेरीज होती है, लाइव डिस्कशन होगा तो वो वीडियो डिलीट तो नहीं हो जाएगा, नहीं, वो हमेशा सेव रहेगा, एज इट इज़ सेव रहेगा। फिर उसका पीपीटी मैं आपको दे दूंगा। होगा क्या, होता क्या है ना, मुझे थोड़ा सा टाइम मिल जाएगा कॉन्टेंट को और बेहतर करने के लिए। अभी क्या होता है, मुझे वीडियो थोड़ा जल्दी डालना होता है, इसके लिए मैं कंटेंट प्रिपेयर करता हूँ, उसका रिकॉर्ड करता हूँ। रिकॉर्ड करने में वन आवर, वन आवर से ज़्यादा लग जाता है, फिर उसके बाद उसको अपलोड करना होता है, उसमें टाइम लग जाता है। अब लाइव सेशन क्या होगा, मैं कंटेंट प्रिपेयर करने में जो एक घंटा मेरे रिकॉर्डिंग में लगता है ना, वहाँ पर भी मुझे टाइम मिलेगा, मैं उसको और ज़्यादा बेहतर तरीके से कर पाऊँगा। फिर उसके बाद मैं आपके साथ लाइव सेशन, लाइव कनेक्ट होकर साथ ही साथ सब कुछ अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊँगा। आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपने सजेशन इस चीज़ को लेकर ज़रूर देना, ठीक है। एक सोल्यूशन निकल जाएगा, परमानेंट सोल्यूशन निकल जाएगा, हम लोग अच्छे से कनेक्ट हो पाएंगे। फिर वो एक टेंशन है ना अभी दिमाग में कि यार अभी भी कोई स्ट्राइक आ सकती है, ये प्रॉब्लम आ सकती है, The Hindu के साइड से प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, तो वो यहाँ पर टेंशन दूर हो जाएगी, ठीक है। हाँ, तो मैं क्या बता रहा था इस वाले आर्टिकल के बारे में। इस वाले आर्टिकल के लिए मैंने एक मैप लगा रखा है आप लोगों के लिए, वो मैप ये है। यहाँ पर मैं बता रहा था यूक्रेन के बारे में। यूक्रेन ये है, यूक्रेन की कैपिटल कीव है, इधर रशिया है, इधर बहुत सारे लोग यहाँ पे अभी क्या हुआ, या मतलब रशिया का इन्वेजन हुआ, रशिया यहाँ पर लगातार अटैक कर रहा है, लगातार बम्बार्डिंग हो रही है, तो बहुत सारे लोग इधर से हट रहे हैं, इधर पोलैंड पहुँचे हैं, पोलैंड के बाद इधर हंगरी पहुँचे हैं, स्लोवाकिया पहुँचे हैं, इन वाली कंट्रीज़ के अंदर जा रहे हैं। अब इधर से ही पोलैंड, हंगरी, स्लोवाकिया से यहीं वाले एरिया से India जो है अपने इंडियन नेशनल्स को लेकर आ रहा है भारत, भारत के अंदर, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है इसके बारे में, ये इसी वजह से मैंने मैप लगा दिया था। क्लियर हुआ? तो अभी मैंने आपको इसके बारे में बता दिया, ऑपरेशन गंगा इसको नाम दिया गया है और वही यहाँ पर चीज़ें वापस से मेंशन की गई हैं। जो नेक्स्ट आर्टिकल ये बात करता है मल्टीनेशनल एयर एक्सरसाइज के बारे में। हुआ क्या है, एक multinational air exercise cobra warrior नाम है इस एक्सरसाइज का, इस अभ्यास का। ये कोबरा वॉरियर अब की बार होने वाला था मार्च में, बट पॉसिबिलिटी ये कैंसिल हो जाए और कैंसिल हो चुका है एग्जैक्टली अगर हम बात करें तो। इस कोबरा वॉरियर के अंदर बहुत सारे कंट्रीज अभ्यास करने वाले थे, ठीक है, UK, US, Sweden, Saudi Arabia, ये सब यहाँ पर अभ्यास करने वाले थे। ये मार्च के अंदर अभ्यास होने वाला था, जिसमें इंडियन एयरफोर्स भी यहाँ पर ज्वाइन करती, ठीक है, फर्स्ट टाइम। लेकिन बट यहाँ पर क्या हुआ, इस पूरे एक्सरसाइज को कैंसिल कर दिया गया है इस यूक्रेन और रशिया के डिस्प्यूट की वजह से, ठीक है। अगेन यहाँ पर आप देख पाओगे इसके अंदर भी रशिया यूक्रेन का डिस्प्यूट आ गया चर्चा में। अब ये एक्स कोबरा वॉरियर 2022 एक्सरसाइज है क्या, मैं आपको बता देता हूँ। करंट इशू क्या है, तो इंडियन एयरफोर्स यहाँ पर हमारी पार्टिसिपेट करने वाली थी, मतलब आज से पाँच दिन पहले न्यूज़ ये आई थी कि भारत की एयरफोर्स पार्टिसिपेट करेगी इस एक्स कोबरा वॉरियर 22 के अंदर। ये अभ्यास कहाँ पे होने वाला था? यूक्रेन, सॉरी, यूके के अंदर जो वेलिंगटन है यहाँ पर ये अभ्यास होने वाला था, ठीक है। छः मार्च से सत्ताईस मार्च तक ये अभ्यास चलता, बट हुआ क्या, इसको कैंसिल कर दिया गया है, ठीक है। अब क्या है, ये एक्सरसाइज था क्या, मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि आपसे क्वेश्चन बन सकता है। भारत का जो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है तेजस, वो इस अभ्यास के अंदर पार्टिसिपेट करता, ठीक है, और हम लोग यहाँ पर यूके के साथ पार्टिसिपेट करते, यूके के जो भी एयरफोर्सेस हैं उनके साथ पार्टिसिपेट करते। और भी यहाँ पर क्या होता, जब एयरफोर्सेस आपस में पार्टिसिपेट करती हैं तो आपस में काफ़ी डिस्कशन होता, हम लोग एक दूसरे के साथ काफ़ी सारी चीज़ों को शेयर करते हैं, जो बॉन्ड ऑफ फ्रेंडशिप है वो और ज़्यादा इंक्रीज़ होता हुआ नज़र आता। प्लस उसके बाद और भी बहुत सारी एक्सरसाइजेज हैं जो कि भारत और यूके के बीच में होती हैं, वो कौन कौन सी हैं आपको ध्यान रखना है। दोनों की कंट्री के नेवी के बीच में अभ्यास होता है कोंकण का, दोनों कंट्रीज़ के एयरफोर्स के बीच में होता है इंद्रधनुष, दोनों कंट्रीज़ के आर्मी के बीच में होता है एक्सरसाइज अजय वॉरियर, ठीक है। ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो अभी मैं क्या करने वाला हूँ, जैसे कि आप लोग अगर बताओ कि मैं पीडीएफ क्रिएट कर दूँ, उसमें मैं न्यूज़पेपर का आर्टिकल पेस्ट कर दूंगा, उसके बाद यहाँ पर आपको ये जो इन्फॉर्मेशन, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन वो प्रोवाइड करवा दूंगा, और वो पीपीटी मैं आपको टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा। वो पीपीटी डिलीट नहीं होगी, वो पीपीटी ऐसे की ऐसी पड़ी रहेगी टेलीग्राम पर, ठीक है, वो कभी डिलीट ही नहीं होगी क्योंकि उसमें कोई इशू नहीं आएगा, क्योंकि अपनी पीपीटी मेंटेन हो जाएगी उसमें। क्लियर हुआ ना? आगे चलते हैं, नवाते हैं पेज नंबर टेन के ऊपर, दैट इज वर्ल्ड सेक्शन. देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। दुनियादारी में क्या चल रहा है आपको पता है, सिर्फ और सिर्फ रशिया यूक्रेन का डिस्प्यूट। ये आर्टिकल देखोगे, अभी क्या हुआ है, रशिया ने सैटरडे में ऑर्डर दिया अपने सारे सोल्जर्स को कि भाई जो यूक्रेन के अंदर ये इन्वेजन चल रहा है उसको थोड़ा सा एडवांस कर दिया जाए, ठीक है। ट्रूप्स को बोला कि एडवांस हो जाओ यूक्रेन के अंदर, हर तरफ से यहाँ पर इस पूरे यूक्रेन को घेर लो। और उसके बाद यूक्रेन की जो कैपिटल है कीव, यहाँ पर आप देख पाओगे कर्फ्यू वगैरह लगा दिया गया है पूरी तरह से। बहुत सारे सिविलियंस की डेथ हो चुकी है, 198 सिविलियंस की डेथ हुई है। ये आपको पिक्चर सामने दिख रही होंगी, क्या यहाँ पर पिक्चर्स निकल कर आ रही हैं। और भी बहुत सारी मतलब हार्ट ब्रेकिंग आपको इमेजेस देखने को मिलेंगे जब आप लोग गूगल पर इस पूरे इशू के बारे में शेयर करोगे तो। तो यही यहाँ पर अगेन एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, आपको पता ही है एग्जैक्टली क्या हुआ है। और जो यहाँ पर यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं वो आप लोग देख पाओगे यहाँ पर ये अभी स्मार्टफोन से काफ़ी सारे वीडियोस यहाँ पर पब्लिश कर रहे हैं और कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं नेशंस के साथ में। आपने यूट्यूब पर भी देखा होगा इनके वीडियोस वगैरह काफ़ी सारे देखने को मिल रहे हैं। इनका नाम है वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की, ठीक है। तो ज़ेलेंस्की आज के टाइम पर काफ़ी सारे नेशंस को एड्रेस कर रहे हैं और वीडियोस के माध्यम से निकल कर आ रहे हैं। उसके बाद यूक्रेन के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं इन्होंने बता दिया कि लगभग 198 सिविलियंस की डेथ हो चुकी है अभी तक और लगभग 1000 से ज़्यादा लोग घायल हो चुके हैं इस पूरे इंसिडेंट के अंदर। और वेस्टर्न कंट्रीज़ का काफ़ी सपोर्ट आ रहा है यूक्रेन की साइड में। पेरिस की बात करें हम लोग तो फ्रांस का प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रोन ने यहाँ पर सपोर्ट किया है पूरा यूक्रेन को। उसके साथ साथ नाटो मेंबर्स हो गए, नाटो मेंबर्स ने अपने काफ़ी सारे वेपन्स और बहुत सारे जो बॉम्ब्स वगैरह हैं वो सब भेज दिए हैं यूक्रेन के अंदर पिछले कुछ टाइम में, ऐसा बताया जा रहा है। तो यूक्रेन को भी एक तरफ से सपोर्ट मिल रहा है, बट ऐसा प्रॉपर सपोर्ट नहीं मिल रहा है कि जिससे यहाँ पर यूक्रेन पूरी तरह से खड़ा हो सके। क्लियर हुआ? तो ये इन्फॉर्मेशन है। अगेन अभी क्या है, इस पूरे यूक्रेन और रशिया के डिस्प्यूट को लेकर आप ये देखोगे तो यहाँ पर क्या हुआ, यूएस ने काफ़ी सारे सैंक्शंस लगा दिए हैं व्लादिमीर पुतिन के ऊपर। तो सैंक्शंस वाली बात आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ, काफ़ी डिटेल में डिस्कशन कर चुका हूँ। देखो अभी भी बहुत सारे लोग होंगे जिनको इस पूरे वॉर के बारे में नहीं पता होगा, इस वॉर की शुरुआत कैसे हुई है, कब यहाँ पर स्टार्ट हुआ, क्यों हुआ, और उसके बाद ये कैसे बढ़ता रहा, यू यूएसएसआर कैसे टूटा, ठीक है, यूक्रेन कैसे बना, अभी भी बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा। इसका पूरा इतिहास बेसिक से लेकर अभी वॉर तक की सारी सिचुएशन मैंने आप लोगों को समझा रखी है ट्वेंटी फोर्थ फरवरी के वीडियो के अंदर, ठीक है। तो 24 फरवरी का वीडियो ज़रूर देख लेना जिनको नहीं पता है, ठीक है। बाकी तो जिनको पता है और पता भी होगा क्योंकि आप रेगुलर देख रहे हो मुझे, तो मैंने काफ़ी बार डिस्कस किया है। तो सिंपली यूट्यूब पर जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना twenty fourth February the Hindu analysis by Deepak Yadav education, आपको वीडियो मिल जाएगा। वीडियो प्ले करना, लास्ट में चले जाना, मैंने पूरा इशू डिस्कस किया है बेसिक से, लगभग 20-22 मिनट में मैंने सिर्फ वही टॉपिक समझाया आपको। तो मैं आपको वो रिकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर फिर टाइम वेस्ट हो जाएगा अगर मैं ये सारी चीज़ें शुरू से समझाने लगा। तो यूएस के सैंक्शन आए, यूएस के सैंक्शन जितने भी आते रहे, अलग अलग कंट्रीज अभी रशिया के ऊपर सैंक्शन लगा रही हैं, उन सैंक्शन का ज़्यादा फर्क पड़ नहीं रहा है रशिया के ऊपर। क्यों? क्योंकि रशिया एक तरफ से अभी शिफ्ट हो चुका है चाइना की तरफ में, तो ज़्यादा इतना टेंशन रशिया को ऊपर आ नहीं रहा है। इसी की वजह से रशिया आज के टाइम पर आप देख पाओगे भारी पड़ रहा है, ठीक है, क्लियर हुआ। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पर क्या बोला गया, बहुत सारे जो लोग हैं, बहुत सारे जो रेफ्यूजीज़ हैं वो यहाँ पर निकलते हुए देखने को मिलेंगे, यूक्रेन के पास से निकले और यूक्रेन के बॉर्डर से निकलकर यूरोपियन यूनियन की साइड में जा रहे हैं। एक पिक्चर यहाँ पर देखने को मिलेगा, इस पिक्चर के अंदर जो लोग हैं वो सब वेट कर रहे हैं एक ट्रेन का, रेलवे स्टेशन पर। वो जो ट्रेन है वो पोलैंड तक जाएगी, मतलब पोलैंड तक ये लोग चले जाएंगे और पोलैंड तक जाकर अपने आप को सेव करेंगे, क्योंकि अदरवाइज़ अभी यहाँ पर लोगों को अभी यूक्रेन से खाली करने के लिए बोला गया है। इनफैक्ट अगर हम लोग बात करें, जो आदमी है, जो मेल है, उनको रोक लिया गया है, क्योंकि मेल जो है वो लड़ाई करेंगे, ठीक है, रशियन सोल्जर से लड़ेंगे। बाकी जो फीमेल्स हैं, बच्चे हैं, उन सबको यहाँ पर यूक्रेन से अभी हटाया जा रहा है। यूक्रेन से वो लोग हटकर पोलैंड वगैरह में जा रहे हैं, रोमानिया में जा रहे हैं, हंगरी में जा रहे हैं और स्लोवाकिया में जा रहे हैं, यहीं सभी जगह पर एंट्री ले रहे हैं। और अभी ये सारी कंट्रीज़ कहाँ पर हैं, लोकेशन कहाँ पर है, मैंने अभी आप लोग को थोड़ी देर पहले मैप में ये सारी लोकेशन दिखाई है, ठीक है। तो अगेन यही डिस्प्यूट्स हैं जो कि मैंने आपको बता रखा है। तो वर्ल्ड सेक्शन पर, पर यही सब कुछ है। उसके बाद नेक्स्ट जो है हमारा आता है इकॉनमी का page, page number 14, that is business section. Economy पर भी आपको एक आर्टिकल देखने को मिलेगा। तो आज का न्यूज़पेपर आपके लिए थोड़ा सा मतलब कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित नहीं हो पाया है। यहाँ पे अगर हम बात करें, बात की गई है रशिया यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट को लेकर। तो रशिया यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट की वजह से जो सनफ्लावर ऑयल इंपोर्ट है उसके ऊपर काफ़ी अफेक्ट हुआ है। अभी कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि ऑयल के ऊपर भारत की कितनी डिपेंडेंसी है। भारत बहुत सारा ऑयल परचेज करता है दुनिया भर की कंट्रीज से। अगर हम लोग बात करें, India 25 lakh ton sunflower oil हर साल परचेज करता है, इंपोर्ट करता है, और इसमें से 70% जो ऑयल है वो यूक्रेन से आता है और 20% जो ऑयल है वो रशिया से आता है। तो अपने आप में आप कह सकते हो अब रशिया यूक्रेन के बीच में डिस्प्यूट्स हैं, वॉर है, इसकी वजह से व्यापार वगैरह पूरी तरह से रुक चुका है। तो India को बहुत प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेंगी। अभी मैंने आपको बताया India, कल मैंने आपको बताया था India का जो कॉफ़ी सेक्टर है उसमें काफ़ी प्रॉब्लम्स आएंगी क्योंकि हम लोग कॉफ़ी बहुत सारी एक्सपोर्ट करते हैं इन दोनों कंट्रीज़ को। अब एक्सपोर्ट हो नहीं पाएगा, India को यहाँ पर लॉस होता हुआ नजर आएगा, ठीक है। उसके बाद और भी हमारा जो टी है, जो चाय पत्ती हम लोग बहुत सारी एक्सपोर्ट करते हैं इनको, बट क्या है अभी वो एक्सपोर्ट नहीं हो पाएगी, उसमें बहुत बड़ा लॉस आएगा। अब यहाँ पर आप देख पाओगे हम लोग इंपोर्ट करते हैं क्या, सनफ्लावर ऑयल इन दोनों कंट्रीज से। अब इंपोर्ट हो नहीं पाएगा तो इससे India के अंदर प्राइसेस लगातार बढ़ते हुए चले जाएंगे, ठीक है। डिमांड कम होने की वजह से प्राइसेस काफ़ी सारे इंक्रीज हो जाएंगे। हम लोग अभी फोकस कर रहे हैं कि लगातार कि दूसरे कंट्रीज से हम लोग इस ऑयल को इंपोर्ट कर सकें और ये जो प्राइसेस है उसको स्टेबल कर सकें, अदरवाइज प्राइसेस बहुत ज़्यादा बढ़ने वाले हैं इस ऑयल के। क्लियर हुआ? आई होप आपको ये भी क्लियर हो चुका। तो ये छोटी छोटी आर्टिकल्स हैं जो कि न्यूज़ में थे, बाकी आपका कुछ भी नहीं है। बाकी मैंने आपको बता दिया, आज हमारा एनालिसिस आधे घंटे में ही समाप्त हो चुका है। आपको मैं पीडीएफ प्रोवाइड करवा दूंगा, चेक कर लेना इसमें से। बाकी यहाँ पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी पर भी आओगे तो यहाँ पर भी कुछ खास नहीं है, एक दो आर्टिकल हैं, जैसे आपको ये आर्टिकल देखने को मिलेगा, ये छोटा सा आर्टिकल है, इसको मैं आपके साथ कल डिस्कस करूँगा। मैं मॉर्निंग में आ, मतलब जल्दी वीडियो लेकर आऊँगा कल, पूरी तरह से कोशिश करेंगे कि साढ़े छः बजे हम लोग अपने वीडियोज़ को लेकर आएँ और थोड़ा सा वीडियो लेंदी हो जाएगा, बट मैं साइंस एंड टेक के आर्टिकल्स उसके अंदर इंक्लूड कर दूंगा। जैसे मैंने आपको पहले बता रखा है, काफ़ी रिसर्च लगती है इन आर्टिकल्स के ऊपर, मैं पिछली बार कर चुका था, तो अभी रिसर्च लगेगी डेफिनेटली, लेकिन आपको सारे आर्टिकल्स बताए जाएंगे। एक आर्टिकल वो है, दूसरा आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा। तो दो ही आर्टिकल का इंपॉर्टेंस यहाँ पर दें, तो इनको मैं डिस्कस करूंगा आपके साथ कल वाले वीडियो में। आपको कल वाले वीडियो के पीपीटी जो होगी उसके अंदर ही मैं इसको पेस्ट करके दे दूंगा, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आज का दिन आपका ऐसा ही है, एंजॉय करो। और बाकी जो डेली Current Affairs का वीडियो है आज संडे में आया नहीं है क्योंकि हमें रिवीजन करना होता है संडे में, और आपको पता है अभी ये इशू आ चुका है कॉपीराइट का, तो हमने पहले वाले आर्टिकल्स वहीं से उठा रखे हैं, तो इस वजह से प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो इसी वजह से आप कल से आपकी सारी चीज़ें मेंटेन चलने वाली है। कल से आपका जो Current Affairs का वीडियो है वो रेगुलर चलेगा, The Hindu का वीडियो जैसा चलता था वैसा चलेगा। अब यहाँ पर है चीज़ें मैं स्टेबल करने की कोशिश कर रहा हूँ कि चीज़ें बिल्कुल मतलब आगे आने वाले टाइम पर कोई परेशानी ना आए, कोई अब यहाँ पर ना आ जाएगी यार ये प्रॉब्लम्स, क्योंकि काफ़ी प्रॉब्लम्स ऑलरेडी मैं फेस कर चुका हूँ, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन है। बाकी कल साइंस एंड टेक के आर्टिकल्स आपके साथ इंक्लूड कर दिए जाएंगे वीडियोस के अंदर, तो इसकी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। नाउ इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद। और अपना सजेशन आप लोगों को ज़रूर देना है जो मैंने आपसे पूछा है।